जय हिंद साथियों, अत्यंत दुखद समाचार प्राप्त हो रहा है पठानकोट से। पंजाब के पठानकोट में सो रहे दो जवानों पर एक फौजी ने गोली मार दी, जिसकी वजह से दोनों जवानों की मौके पर ही मौत हो गई। आरोपी जवान वहां से फरार हो चुका है। आरोपी जवान लोकेश कुमार छुट्टी न मिलने से नाराज था और इसीलिए वह इस घटना को अंजाम दिया। साथियों, इस गोलीबारी में जान गंवाने वाले हमारे वीर फौजी का नाम सूर्यकांत था। वहीं गांव में शहीद जवान सूर्यकांत की सूचना मिलते ही गांव और गांव के आसपास के क्षेत्र में मातम परस गया है। वहीं गांव में सभी लोगों ने अपनी दुकानें भी बंद कर दी है और शहीद जवान सूर्यकांत को सोशल मीडिया के माध्यम से स्थानीय शासन प्रशासन के लोगों ने श्रद्धांजलि अर्पित की है। वहीं उनके वीर परिवार के लिए गहरी संवेदना प्रकट की है। वहीं सूर्यकांत ने 2007 में भारतीय सेना में शामिल हुए थे। इनकी शादी 2014 में हुई थी। उनके परिवार में माता पिता, पत्नी और बच्चे हैं। इनकी शहादत पर पूरे परिवार में शोक की लहर है। शहीद जवान सूर्यकांत पठानकोट में वीरगति को प्राप्त हो गए हैं। जम्मू कश्मीर में एक दिल दहलाने वाली खबर सामने आ रही है। महाराष्ट्र के तालुका के पुत्र सूर्यकांत पठानकोट में वीरगति को प्राप्त हो गए हैं। सूर्यकांत सुबह आतंकवादी हमले में शहीद हो गए हैं। साथियों, हम आपको बता दें कि उनका पार्थिव शरीर आज शाम तक उनके पैतृक गांव आने की संभावना बताई जा रही है, जहां परिजन उनका पार्थिव शरीर आने का कर रहे हैं इंतजार। साथियों, उनका अंतिम संस्कार पूरे राष्ट्रीय सम्मान के साथ उनके पैतृक गांव में किया जाएगा, जहां स्थानीय शासन प्रशासन के लोगों ने उनके इस अदम्य साहस को नमन किया है। आओ झुककर सलाम करें उनको, आओ झुककर सलाम करें उनको, जिनके हिस्से ये मुकाम आता है, जिनके हिस्से ये मुकाम आता है। कितने खुश नसीब होते हैं वो लोग, कितने खुश नसीब होते हैं वो लोग, जिनका खून वतन के काम आता है, जिनका खून वतन के काम आता है। साथियों, उनका अंतिम संस्कार आज उनके पैतृक गांव में ही किया जाएगा, जहां सेना की टुकड़ी भी साथ मौजूद रहेगी और शहीद जवान को सेना सम्मान देगी। माँ भारती के वीर सपूत शहीद जवान सूर्यकांत को उनकी सेवाओं के लिए मेरा सत सत नमन। भगवान माँ भारती के वीर सपूत शहीद जवान सूर्यकांत की आत्मा को शांति प्रदान करे। वहीं उनके वीर परिवार के लिए गहरी संवेदना प्रकट करता हूँ।